हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन की लेडीज सॉक्स, जिसे बनाने के लिए मैंने दो कलर की वूल ली है, टेन नंबर सलाई ली है और इसको मैंने देखिए डिजाइनर सॉक्स बनाया है। यहाँ पे डिजाइन डाली हुई है और thumb socks है, अंगूठा वाला सॉक्स है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखिए वूल को मैंने डबल किया हुआ है और यहाँ पे देखिए इस तरह से ऐसे एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस। तो इस तरह से हम यहाँ पे इक्यावन फंदे डालेंगे, इक्यावन फंदे तो हम डाल लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने इक्यावन फंदे ले लिए हैं। फर्स्ट रो हम उल्टा बुनेंगे, ऐसे पूरी रो हम उल्टा उल्टा बनाएंगे। यहाँ पे आप बॉर्डर चेंज भी कर सकते हैं, एक उल्टा एक सीधा भी बना सकते हैं। इस तरह से इधर से रो हम कंप्लीट करेंगे और उधर से भी हम इसी तरीके से इसको बुनेंगे। तो दोनों तरफ से हम बनाते हुए इस बॉर्डर को कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे बॉर्डर बना के मैंने कंप्लीट कर लिया और देखिए एक दो तीन चार पाँच, पांच रो इधर से बनाई है और चार रो हमने इधर से बनाई है, तो टोटल नौ रो बना ली है। दसवीं रो पे उल्टे तरफ हूं मैं। अब देखिए यहाँ से हमारे पास इक्यावन फंदे हैं, इक्यावन फंदे, जिसमें से हम चौबीस फंदे इधर ले रहे हैं, चौबीस इधर ले रहे हैं। तीन फंदे में हम डिजाइन डालेंगे। तो यहाँ से उल्टे तरफ से अब हम कलर ऐड कर लेंगे इसमें। ये देखिए यहाँ से मैंने ये कलर लगा लिया है और अब हम येलो कलर से बुनेंगे इसमें और ब्लैक वाले को हम साथ में ले जाएंगे क्योंकि आगे मुझे जरूरत पड़ेगी। तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस, यहाँ पे हम चौबीस फंदे बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने चौबीस फंदे बना लिए। अब देखिए इस मार्कर को हम इस पे ले लेंगे और यहाँ पे हम तीन फंदे ब्लैक से बुनेंगे, एक दो और तीन।
इसको हम इधर कर लेंगे। यहाँ से अब हम येलो से बनेंगे। चौबीस फंदे इधर के हम बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। अब देखिए यहाँ से हमने चौबीस फंदे सीधे तरफ से ही बनाने हैं। उल्टी रो कंप्लीट हो गई। अब हम इसको उतारेंगे और बूल को अपने तरफ करेंगे। यहाँ से देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो इस तरह से हम चौबीस फंदे बना लेते हैं। यहाँ पे चौबीस फंदे मैंने उल्टे बना लिए। मार्कर को हम इस वाली सिलाई पे ले लेंगे। अब देखिए यहाँ से हम ये बूल क्रॉस कराएंगे, तो इस तरह से देखिए ऐसे। अब हम एक फंदा यहाँ पे उल्टा बुनेंगे ब्लैक वाला और बूल को पीछे कर देंगे। सेंटर का फंदा जो है इसको हम सीधा बुन लेंगे। वापस देखिए यहाँ पे हमने एक फंदा ऐसे उल्टा बना लिया और यहाँ से अब हम इसको आगे करेंगे और यहाँ से पूरी रो हम उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे ऐसे। तो हम ये रो कर लेते हैं। ये देखिए इधर से मैंने बना लिए फंदे। अब हम उल्टे तरफ से वापस एक फंदा उतार के चौबीस फंदे बनाएंगे उल्टे। तो यहाँ से अब हम चौबीस फंदे इधर भी बना लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे चौबीस फंदे बना लिए। अब देखिए हम इसको हटा देते हैं यहाँ से। और देखिए अब मेरे पास ये ब्लैक के तीन फंदे हैं, तो जिसमें से हम इसको ऐसे पहले कर लेंगे, एक फंदा ये ब्लैक बना लेंगे। अब जो सेंटर का फंदा है इसके इधर भी हम एक फंदा बढ़ाएंगे और इस साइड भी। तो यहाँ पे हम एक रो में ब्लैक से बढ़ाएंगे और एक रो में येलो से। तो ब्लैक से हमारे पास है, तो यहाँ पे हम एक फंदा येलो कलर से यहाँ पे बढ़ा दे रहे हैं और सेंटर का फंदा हम उल्टा बना ले रहे हैं। उसके बाद हम वापस देखिए यहाँ पे एक फंदा बढ़ा ले रहे हैं और इधर का फंदा हम ब्लैक बना ले रहे हैं, देखिए इस तरह से। और ये वाले फंदे हम येलो कलर से बना लेंगे। इसको हम थोड़ा सा आगे तक ऐसे दबा देंगे धागा को। ये रो हम कंप्लीट करते हैं। ये देखिए उल्टी रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ तक हम ये चौबीस फंदे फिर से बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम एक फंदा उतार के और देखिए ऐसे इनको हम बना के कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे चौबीस फंदे बुन लिए। अब देखिए हम इसको क्रॉस कराएंगे ऐसे। अब ये ब्लैक जो है उसको हम उल्टा बना देंगे ऐसे। वूल को इधर करेंगे, येलो को हम आगे लाएंगे, येलो से एक फंदा उल्टा बुनेंगे और देखिए येलो पीछे कर दिया। अब एक फंदा सेंटर का जो है इसको हम सीधा बना लेंगे ऐसे। ये हमेशा सीधा बुना जाएगा सेंटर वाला फंदा। अब हम येलो को आगे लाएंगे, ये देखिए इस तरह से, और ब्लैक को आगे, और इधर के हम चौबीस फंदे उल्टे बना लेंगे ऐसे। तो हम ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए उल्टी रो में हम ये चौबीस फंदे पहले उल्टे बनाएंगे इस तरह से।
यहाँ पे चौबीस फंदे हमने बना लिए। देखिए हम इसको इधर करेंगे, एक ब्लैक और एक येलो। अब देखिए पिछली रो में हमने येलो, इससे येलो से बढ़ाए थे फंदे, अब हम ब्लैक से बढ़ाएंगे। एक बार हम ब्लैक से और एक येलो से एक फंदा बढ़ा लिया और सेंटर का फंदा हमने उल्टा बना लिया। वापस देखिए एक फंदा यहाँ पे बढ़ा लिया तो तीन फंदे मेरे पास ब्लैक के आ गए। यहाँ पे जो जैसा है उसको हम वैसे ही बना लेंगे। और देखिए यहाँ पे चौबीस फंदे उल्टे, और देखिए सीधी रो में हम यहाँ तक चौबीस फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए सीधी रो में हमने चौबीस फंदे बना लिए। उसके बाद देखिए जो ब्लैक है उसको हम ब्लैक से बुन लेंगे, येलो है उसको हम येलो से, ये देखिए ब्लैक को लाएंगे आगे, एक फंदा यहाँ पे ये ब्लैक बना लिया और एक हम सीधा बना लेंगे सेंटर का, एक फिर से ब्लैक, इसको पीछे करेंगे, येलो आगे लाएंगे, एक येलो और एक ब्लैक, और इधर के चौबीस फंदे हम उल्टे बनाएंगे और उल्टी रो में चौबीस फंदे हम उल्टे बना लेंगे यहाँ तक। ये देखिए उल्टी रो में हमने ये फंदे बना लिए उल्टे। अब यहाँ पे देखिए जो जैसा है उसको हम वैसे ही बुनेंगे। ये देखिए अब यहाँ पे तीन फंदे हैं तो एक हम ब्लैक कर लेंगे, येलो के बाद ब्लैक। अब यहाँ से देखिए येलो से हम फंदे बढ़ाएंगे। ये देखिए एक फंदा बढ़ा दिया और एक हमने उल्टा बना लिया। एक फिर से हम यहाँ पे येलो से बढ़ाएंगे और एक ब्लैक उल्टा बना लेंगे और येलो उल्टा और वापस ब्लैक उल्टा। और यहाँ पे देखिए ये वाले फंदे उल्टे बनाने के बाद हम सीधी रो में यहाँ तक बना लेंगे उल्टे। ये देखिए इधर से उल्टी रो कंप्लीट कर ली, सीधे तरफ से मैंने चौबीस फंदे उल्टे बुन लिए। अब देखिए हम डिजाइन पे हैं तो एक फंदा उल्टा और येलो वाला फंदा उल्टा, येलो को पीछे करेंगे, ब्लैक को आगे लाएंगे, ब्लैक से उल्टा। जो जैसा यहाँ पे है उसको हम वैसे ही बुन लेंगे। अब यहाँ पे एक फंदा ये ब्लैक से हम सीधा बुनेंगे सेंटर वाला। अब हम इसको आगे लाएंगे, ये देखिए इसको पीछे कर देंगे ऐसे, ब्लैक को आगे, ब्लैक पीछे किया, येलो आगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हम चौबीस फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए एक दो तीन चार, इस रो में चार रो कंप्लीट हो जाएंगे। आगे हम यहाँ तक बना लेते हैं इन फंदों को, फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ तक मैंने ये उल्टे तरफ से भी चौबीस फंदे बना लिए। तो इस रो में देखिए एक दो तीन चार, चार रो ये कंप्लीट होती हैं। अब हम इस वाले फंदे को जो फर्स्ट वाली डिजाइन हमने डाली है इसको हम येलो से बना लेंगे। ये देखिए ऐसे। तो देखिए एक दो तीन चार, चार गांठ स्टिच ब्लैक की भी है मेरे पास।
और एक फंदा ये येलो वाला बुन लेंगे। दो बनाने के बाद अब हम यहाँ से ब्लैक वाला ब्लैक से बुनेंगे, येलो वाला येलो से। अब हम यहाँ पे वापस डिजाइन स्टार्ट करेंगे। एक फंदा हमने ये ब्लैक से बढ़ा लिया, एक उल्टा बना लिया, एक वापस यहाँ पे फिर से बढ़ा लिया और इधर देखिए एक और एक ब्लैक। अब इसके बाद हम ये दो फंदे इधर भी येलो से ही बना लेंगे। ये देखिए ऐसे यहाँ पे देख सकते हैं आप, इधर भी ऐसे ही। तो हम यहाँ से ये रो ऐसे ही उल्टा बनाएंगे इस तरह से और सीधे तरफ से हम यहाँ तक बना लेंगे। ये देखिए सीधी रो में हमने ये यहाँ तक कंप्लीट कर ली। अब देखिए इन्हीं चार सिलाइयों को आपको रिपीट करते जाना है। जब ये ये इस तरह की चार गांठ स्टिच इस डिजाइन में आ जाती हैं तो ये वाले फंदे हम येलो से बुन लेते हैं। उसके बाद जब इसमें आ जाएंगी तो हम इसे भी ऐसे ही बना लेंगे। तो अभी हम थोड़ा सा और दिखाते हैं आपको। ये देखिए इस तरह से बुन लिया। यहाँ पे जो जैसा कलर है उसको हम वैसे ही बुनेंगे, सिर्फ सेंटर का फंदा सीधा बनाएंगे। एक उल्टा बना लिया, एक सीधा, एक उल्टा। ये देखिए, और इसको हम आगे लाएंगे। यहाँ से इस फंदे को उल्टा बनाएंगे, ब्लैक वाले को वापस उल्टा, और यहाँ से हम पूरी रो उल्टा बना लेंगे। ये बना लेते हैं, उल्टी रो हम यहाँ तक बना लेते हैं। ये देखिए सीधी रो कंप्लीट करी मैंने, उल्टी रो में यहाँ तक बना लिए। अब देखिए यहाँ से जो जैसे कलर से है उसको हम वैसे ही बना लेंगे। ये देखिए एक ब्लैक और एक येलो। अब देखिए यहाँ पे हम एक ब्लैक बुनेंगे और येलो से फंदे बढ़ाएंगे। एक फंदा बना बढ़ा दिया, यहाँ पे हमने बना लिया। उसके बाद हम एक फंदा इधर भी बढ़ा देंगे और एक इधर ब्लैक बना लेंगे, एक येलो और एक ब्लैक। और ये वाले फंदे हम सभी उल्टे बना लेंगे, इधर के यहाँ तक उल्टे बना लेंगे। ये देखिए उल्टी रो कंप्लीट करने के बाद सीधी रो हमने यहाँ तक कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से हम इस बुल को इधर लाएंगे, ऐसे इसको हम इधर कर देंगे। यहाँ पे जो जैसे कलर से है उसको वैसे ही आपको बनाते जाना है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से यहाँ तक मैंने ये ये देखिए इसको मैंने यहाँ तक बना लिया। अब देखिए इस रो में मेरे पास ये देखिए एक, दो, तीन और चार, इसकी चार गांठ स्टिच हो गई। तो हम इस रो में उल्टे तरफ से इन दो फंदों को येलो कर लेंगे। तो इनको हम बना लेते हैं, उल्टी रो यहाँ तक बना लेते हैं। ये देखिए उल्टी रो में हमने ये फंदे बुन लिए। अब देखिए इस रो में हम ये वाला ब्लैक वाला फंदा और एक येलो वाला फंदा दो कर लेंगे ऐसे। ये देखिए तो ये दूसरी डिजाइन भी कंप्लीट हो गई, जैसे ये यहाँ पे हो गई थी, अब ये यहाँ पे हो गई। अब यहाँ से जो जैसा बुना है उसको हम वैसे ही बुनेंगे। अब देखिए यहाँ पे सेंटर में आ गए तो हम यहाँ पे एक फंदा ऐसे ब्लैक से बढ़ा देंगे, ब्लैक को हम उल्टा बुन लेंगे, एक इधर बढ़ाएंगे और यहाँ पे देखिए एक और ये दो, यहाँ से अब हम येलो बना लेंगे। ये दो फंदे देखिए इधर भी हमने ऐसे कर लिए। तो देखिए इस तरह से ये दो डिजाइन यहाँ पे कंप्लीट हो गई। अब हम इसी को रिपीट करते हुए आगे हम बना के फिर आपको दिखाते हैं। सिंपल है ये, बहुत ही जल्दी बनने वाला है। ये देखिए इस तरह से मैंने ये डिजाइन डाल के कंप्लीट कर ली। और देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः डिजाइन मैंने यहाँ पे ये कंप्लीट की हैं। और इस रो में मेरे पास 85 फंदे हैं, पिचासी फंदे हैं। अब देखिए अगर आप बड़ी बनाना चाहते हैं तो आप इस तरह की ये दो रो और बना लीजिए, यहाँ पे फंदे और बढ़ जाएंगे आपके। और छोटी बनाना चाहते हैं तो आप दो रो ये कम कर सकते हैं। तो इस तरह से आपकी छोटी और बड़ी दोनों बन के कंप्लीट हो जाएगी। तो यहाँ पे रो भी हम बता देते हैं आपको, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह रो मैंने बना ली हैं। अब देखिए हम यहाँ से ये ब्लैक कलर ऐड कर लेंगे, पूरी रो हम ब्लैक कलर से ही बनाएंगे। और देखिए इस धागे को आप चाहें तो कट करके भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही लगा दे रही हूँ इसे ऐसे। देखिए इसको हम ऐसे कर देंगे ताकि उल्टे साइड ये उलझे नहीं। पूरी रो हम यहाँ से लेके सभी फंदे हम ब्लैक से बना लेंगे। ये देखिए सभी फंदे मैंने ये ब्लैक कलर से बुन लिए, देखिए यहाँ पर भी। अब देखिए हम यहाँ से इधर से भी इसको उल्टा ही बुन लेंगे, इस फंदे को उतार के इस तरह से पूरी रो हम इधर से भी उल्टी बना के कंप्लीट करेंगे। और देखिए एक रो हम इधर से उल्टी बनाएंगे और एक रो इधर से, तो चार रो बन जाएंगे यहाँ पे, दो गांठ स्टिच आ जाएंगे। फिर हम आपको दिखाते हैं आगे का। ये देखिए यहाँ पे मैंने ये चार रो बना ली हैं। अब देखिए हम यहाँ पे फंदे आधे आधे करेंगे। तो एक तरफ हम बयालीस फंदे रख रहे हैं, एक तरफ तैतालीस फंदे रख रहे हैं। यहाँ पे हम दो का एक कर देंगे, एक फंदा हम घटा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक और दो, दो रो मैंने बना ली हैं, चार रो निकाली हैं। अब हम यहाँ से लेके यहाँ तक बना के आते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने फंदे बना लिए। तो अब हम यहाँ पे एक फंदा हम घटा देंगे क्योंकि हमें दोनों तरफ फंदा बराबर चाहिए। तो यहाँ से हमने एक घटा दिया, इधर के फंदे हम अलग बनाएंगे और इस साइड के अलग, ऐसे। ये देखिए पूरी रो अब हम ऐसे ही बुनेंगे और दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाते हुए यहाँ पे हम छह रो कंप्लीट करेंगे। दो रो छोड़ के छह रो और बनाएंगे, फिर हम दिखाएंगे आपको। ये देखिए यहाँ पे मैंने सात रो बना ली हैं, टोटल नौ रो हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, दो रो छोड़ के सात रो बनाई हैं। और देखिए अब हम इन फंदों को यहाँ से बंद कर देंगे इस तरह से, ऐसे। इनको हम बंद करके फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए यहाँ तक मैंने ये फंदे बंद कर दिए। अब देखिए इसी तरीके से हम इधर ऊन को ऐड कर लेंगे और यहाँ से हम बनाएंगे ऐसे। देखिए दोनों तरफ से इसको उल्टा उल्टा बनाना है। और देखिए इस तरह से जब सात रो ये कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद हम फंदे बंद कर देंगे, फिर हम आगे का दिखाएंगे आपको। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको बना लिया है। अब देखिए हम इसको सिलेंगे। तो सिलने के लिए देखिए ऐसे मैंने किया और यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके इतना यहाँ तक हम इसे पहले सिल देंगे। आप चाहें तो दोनों कलर से सिल सकते हैं। यहाँ पे येलो कलर का वो लगा के इतना येलो कलर से सिल लें। इसको मिलाते हुए हम सिलते जाएंगे। ये देखिए ये देखिए अब हम इसको देख लेंगे कितना ये यहाँ से ऐसे आ रहा है। देखिए इस तरह से इधर से भी और इस साइड का भी ऐसे। देखिए इतना इसको हम ऐसे पकड़ लेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक इसको हम सिल लेंगे। अब देखिए ऐसे अभी थोड़ा सा हम और इसको बंद करेंगे इतना इस तरह से। अब देखिए यहाँ से हम ऐसे कर देंगे, अलग-अलग दोनों पार्ट्स को सिल देंगे। ये देखिए पूरा इस तरह से सिलते जाएंगे और यहाँ से हमने ये सिल दिया और यहाँ पे अब हम पक्का कर देंगे। ये देखिए इसके साथ हम यहाँ पे नॉट बना देंगे तो ये बूल भी नहीं खुलेगी और एक्स्ट्रा बूल हम कट करेंगे इसमें से। ये देखिए अब हम उस साइड का भी सिलेंगे। ये देखिए ये दोनों सॉक्स एक जैसे बनके कंप्लीट हो जाएंगे। सेम तरीके से बनाने हैं आपको, कोई चेंज नहीं आएगा इसमें। अब यहाँ से हम इसको भी पक्का कर देंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने इसको बना के कंप्लीट कर लिया। अब देखिए हम इसमें एक डिजाइन बनाएंगे। तो डिजाइन बनाने के लिए मैंने बूल को डबल किया हुआ है और यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं बैक साइड से। ये देखिए इस तरह से। अगर आपके ये थोड़ा सा लूज हो रही है तो आप इसको थोड़ा खींच के बना लीजिए तो ये टाइट हो जाएगी। हम इसको मीडियम बना रहे हैं, ये बिल्कुल सही है। तो देखिए यहाँ से हम ऐसे, ये देखिए एक और दो, दो फंदे छोड़ के तीसरे फंदे में हम बना रहे हैं। ये देखिए ऐसे एक दो, इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हम इसको बनाते जाएंगे।
पूरे में इसी को रिपीट करते हुए हम यहाँ पे एक नॉट लगा देंगे।